Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Gaurav Sharma. So today we are starting the part 3 of the chapter economics chapter, the story of the village Palampur. So we have read the till here guys, school ground. So guys, आपने एक्टिविटी मेरे को कमेंट में नहीं बताई किस किस का ग्रा, स्कूल ग्राउंड इससे बड़ा है। सो गाइज मुझे आप अपना फीडबैक दीजिए, बताइए आपका स्कूल वन हेक्टेयर फील्ड से ज़्यादा है या कम है। अगर आप अपने स्कूल के ग्राउंड को कंपेयर करें तो गाइज वन हेक्टेयर से। सो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, है ना गाइज। सो आज हम शुरू कर रहे हैं हमारा second point farming in Palampur का। सो स्टार्टिंग कर रहे हैं। Is there a way one can grow more from the same land? ये बोल रहा है गाइज कि कोई तरीका है जिससे हम एक ही लैंड के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स ग्रो कर सकते हैं। सो अब हम इसके बारे में इसकी पूरी डिटेल्स पढ़ते हैं। In the kind of crops grown and facilities available, यानी कि अगर हम क्रॉप्स को अगर ग्रो करते हैं, मतलब यहाँ पर अच्छी अच्छी फैसिलिटीज़ है पालमपुर के अंदर, है ना, और फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, अच्छे अच्छे क्रॉप्स भी ग्रो होती है गाइज यहाँ पर। सो पालमपुर एक ऐसा स्टेट लगता है, Palampur would resemble village of the western part of the state Uttar Pradesh. तो गाइस पालमपुर ऐसा लगता है कि वहाँ पर एक उत्तर प्रदेश के अंदर एक विलेज है वेस्टर्न पार्ट के अंदर, जो उसकी जैसा लगता है पालमपुर, क्योंकि वहाँ पर भी अच्छी अच्छी क्रॉप्स ग्रो होती है। सो पालमपुर एक छोटा ही गांव है, ज़्यादा बड़ा विलेज नहीं है गाइस ये। उस मतलब उत्तर प्रदेश के जो वेस्टर्न पार्ट के अंदर जो विलेज है उसकी जैसा लगता है गाइस, है ना। All land is cultivated in Palampur, यानी कि जो भी मतलब खेती होती है वो पालमपुर के अंदर होती है। जितने भी लैंड रहते हैं, सारा जो लैंड है ना कल्टी मतलब खेती होती है पालमपुर के अंदर। No land is left idle, यानी कि कोई भी लैंड बचता नहीं है जहाँ पर जो मतलब क्रॉप्स ग्रो नहीं होती हो, है ना guys. During the rainy season kharif farmers grow जो वो jowar and bajra guys. So guys ये बोल रहा है मतलब कि जब रेनी सीजन चल रहा है, तो बारिश का मौसम चल रहा है, फार्मर्स क्या क्या ग्रो करते हैं, ज्वार और बाजरा, है ना गाइज। इसके बाद these plants are used as cattle and feed. Cattle feed मतलब गाइज जो पशुओं का चारा होता है, यहाँ से ही जो मतलब कई प्लांट्स होते हैं वो यूज आते हैं, मतलब यूज होते हैं जो पशुओं का चारा होता है। तो मतलब अगर फार्मर्स है तो उनके पास ज़रूरी ज़रूर एनिमल्स होंगे, गाय होगी, भैंस होगी, बफेलोज, काउज, गोट, ये सब होते हैं। सो गाइस उनको क्या चाहिए, चारा चाहिए उनको खाने के लिए, है ना। सो गाइस कई प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर से वो चारा निकाल के काट के और उनको एनिमल्स को खिला देते हैं गाइस, है ना। It is followed by cultivation of potato between October and December. So guys saying that मतलब कि जो है ना, ये फॉलो होती है कल्टीवेशन खेती है ना, पटेटो की खेती कब कब होती है? अक्टूबर और दिसंबर के अंदर। आलू की जो खेती होती है वो अक्टूबर और दिसंबर के महीने में होती है गाइस, है ना, इन दोनों के बीच में। In the winter season rabi fields are sown with wheat, यानी कि विंटर सीजन आता है, जब सर्दियों का मौसम आता है, जब रबी होती है, फील्ड्स मतलब साफ हो जाते हैं वीट के आवर, मतलब वीट से मतलब वीट अब ग्रोन करने वाले हैं हम, तो अब खाली हो जाती है, मतलब उनको साफ़ करना पड़ता है ग्राउंड्स को। अगर हम दूसरे बीज बोएंगे तो उनके लिए हमको ज़मीन को साफ़ करना होगा गाइस, तो इसलिए वो साफ़ करके अब वीट ग्रो करते हैं, क्योंकि सर्दियों में ग्रो करेंगे हम वीट को, मतलब गेहूं को हम सर्दियों में ग्रो करेंगे तो वो गर्मियों तक तैयार हो जाएगा, फिर हम उसको ईजिली ईट कर सकते हैं गाइस, है ना। So coming further, from the wheat produce farmers keep enough wheat, यानी कि जितना भी प्रोड्यूस वीट मतलब प्रोड्यूस होता है, जितना भी फार्मर्स काटते हैं, उगाते हैं, जितना भी उनके पास इतना तो बच ही जाता है कि वो अपना गुजर बसर कर लेते हैं, अपना थोड़ा बहुत खान पान चला लेते हैं, अपना परिवार चला लेते हैं गाइस, है ना। उसके बाद है उनकी फैमिली और उनके लिए फार्मर्स के लिए बहुत होता है गाइस वो, है ना। And sell them surplus wheat, यानी कि जो बचा हुआ वीट होता है वो काम आ जाता है, वो मार रायगंज के मार्केट में बेच देते हैं गाइस वो, है ना। जो अब जैसे कि आधा गेहूं तो उन्होंने रोक लिया और आधा मार्केट के अंदर सेल कर दिया, है ना guys. A part of the land area is devoted to sugar cane which is harvested once every year. मतलब कि अगर हमें पार्ट देखें लैंड एरिया, मतलब पालमपुर के अंदर शुगर केन, शुगर केन से क्या बनता है गाइस? जैगरी बनता है, जैगरी यानी गुड़ बनता है शुगर केन से, है ना गाइस। सो शुगर केन हर बार उगाया जाता है, हर बार उगाया जाता है कहाँ पर? हर बार उगाया जाता है पालमपुर के अंदर, हर साल गाइस, है ना, हर साल। और शुगर केन से बनता है गुड़, सो वो अच्छे तरीके से व्यापार होता है, शुगर केन से गुड़ बनता है तो उसका गुड़ का व्यापार कहाँ पर होता है? शाहपुर के मार्केट के अंदर। Okay guys, the main reason why farmer are able to grow three different crops in a year in Palampur is due to the well developed system of irrigation. जो सबसे ज़्यादा जो मेन रीज़न है वो क्या है, क्यों फार्मर्स एबल नहीं है अलग अलग क्रॉप्स को डिवाइड करने हर हर एक साल में, मतलब कि जो जो अलग अलग जो फार्मर्स हैं वो क्यों क्यों एबल नहीं है, अलग अलग क्रॉप्स क्यों नहीं गो सकते, ग्रो नहीं कर सकते वो हर एक साल में, है ना गाइज। क्योंकि वहाँ पालमपुर में अच्छा सा सिंचाई के लिए एक अच्छा सा तो सिस्टम उपलब्ध है गाइज, फिर भी क्यों नहीं कर पा रहे हैं ये। अब हम आगे बढ़ते हैं। Electricity came early to Palampur, electricity भी आ गई पालमपुर के अंदर, अब बाद में आई थी मतलब, पर जब इरिगेशन का सिस्टम था उसके बाद आ गई थी electricity. Its major impact was to transform the system of irrigation, यानी कि ये बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है सिस्टम ऑफ इरिगेशन के ऊपर। देखो अगर हम सिंचाई का अगर हम पार्ट देखें सो गाइज़ सिंचाई करने के लिए आजकल वो नए जो आ गए ना वो, जैसे फव्वारे से जो खेतों के अंदर पानी डालने को काम आते हैं और वो ग्रासेस के ऊपर स्कूल स्कूल ग्राउंड्स के अंदर जो ग्रास उगी रहती है, चारों तरफ़ ग्रो होती रहती है ना, उनका पानी डालने के लिए गाइज़ सो वो मशीन्स आ गई है, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी ज़रूरी है, क्योंकि गाइज़ अगर हम देखें, हम हाथों से कब तक डालते रहेंगे पानी, हम थक जाएँगे गाइज़ है ना? तो इसलिए। Irrigation. Persian wheels were till then used by farmers to draw water from the wells, irrigate same small fields guys. कह रहा है कि जो पर्शियन व्हील्स यानी कि जो बाहर से जो आए हुए व्हील्स हैं, वो क्या है, हम वहाँ तक रहते हैं, पर वो पानी को काम ले, काम, पानी को काम लेते हैं। अब वो विच हैंडल होता है जिससे हम कुएँ में से पानी निकाल के, कुएँ में से पानी निकालेंगे, फिर डालेंगे तो इसलिए इतना कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। अब इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई है तो उसको यूज़ कर सकते हैं। People thought that the electric run tube wells could irrigate much much larger areas of land more effectively. So guys कह रहा है कि जो पीपल है वो क्या ढूंढते हैं? इलेक्ट्रिक रन ट्यूबवेल्स यानी कि ट्यूबवेल्स को ढूंढते हैं। अब कहाँ तक, अब ट्यूबवेल्स तो है ही, अब ट्यूबवेल्स में पाइप डालते हैं, कुएँ में पानी डालते हैं, ओ कुएँ में पाइप डालते हैं, उसमें से मोटर लगा देते हैं, वो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है मोटर, सो इलेक्ट्रिसिटी भी काम आ रही है, पानी भी काम आ रहा है ना गाइस। इफेक्टिवली यूज़ हो रहा है, यानी कि इफेक्टिवली का मतलब होता है कि बहुत अच्छी तरीके से यूज़ हो रहा है गाइस इसका, है ना। The first few tube wells were installed by government, यानी कुछ जो ट्यूबवेल्स थे, कुएँ थे, वो किसके द्वारा इंस्टॉल करा गए? गवर्नमेंट के द्वारा, है ना। Soon however farmers started setting up private tubewells. फिर थोड़े दिनों बाद क्या हुआ, फार्मर्स ने खुद ने अपना प्राइवेट ट्यूबवेल्स को, अपने खुद के प्राइवेट कुएँ बनाने लग गए वो, है ना। As a result, by mid nineteen seventies the entire cultivated area of two hundred hectares हा was irrigated. यानी कि एक ऐसा समय आया, ऐसा रिजल्ट आया कि जब मिड में, मतलब नाइनटीन सेवन के, नाइनटीन सेवेंटी के बीच में क्या हुआ, जो जितनी भी खेती थी ना, वो 200 हेक्टर, यानी सो गाइस हमने कल पिछले जो पार्ट टू के अंदर हमने पढ़ा था, one hectare is equals to one side of the hundred metre, यानी कि वन हेक्टर क्या होता है, उसकी एक साइड में हंड्रेड मीटर का इक्वल होता है ना गाइस। सो कल हमने यूनिट्स भी पढ़ी थी, गुनी था, बिगाज, है ना। सो ट्वेंटी ओ टू थाउजेंड हेक्टर्स इरिगेट हो गए, है ना guys. Not all villages in India have such high levels of irrigation, यानी कि ज़्यादा नहीं, पर जो हाई लेवल्स थे इरिगेशन की सिंचाई के लिए जो हाई लेवल्स थे वो थे गाइस यूज आते हैं ना। Apart from the river line plains, river line मतलब जो रिवर राइन मतलब नदी का जो मैदान है ना guys riverine plains coastal regions are our country are very irrigated यानी कि यहाँ पर अच्छी तरीके से है guys in contrast plateaus region such as the Deccan plateau have low levels of irrigation यानी कि अगर हम प्लेटूज में देखें तो डेक्कन प्लेटू के पास बहुत ही कम इरिगेशन का है है ना guys of the total cultivated area in the country a little less than forty percent is irrigated even today यानी कि अगर हम देखें एरिया देखें कंट्री का तो वो लेस देन फोर्टी परसेंट यानी कि फोर्टी परसेंट से भी कम है इरिगेटेड आज हम देखें तो इस समय में। In the remaining areas farming is largely dependent on rainfall अगर हम देखें तो जो बाकी जो बचे कुछ एरियाज हैं, वो फ़ार्मिंग के ऊपर फ़ार्मिंग रेनफॉल के ऊपर डिपेंडेंट है रेनफॉल के ऊपर निर्भर है, बारिश के ऊपर निर्भर है। To grow more than one crop on a piece of land यानी कि अगर हमको एक से ज़्यादा फ़ार्मिंग करनी है अगर एक ही ग्राउंड पे तो हमको उसको कहते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग यानी कि एक ही ग्राउंड पर, अभी समझाता हूँ गाइस मैं आपको, एक ही ग्राउंड पर अगर हमको एक से ज़्यादा फ़ार्मिंग करनी है सो गाइस हम उसको क्या बोलते हैं? मल्टीपल क्रॉपिंग क्या बोलते हैं guys multiple cropping M U L T I P L E multiple cropping बोलते हैं गाइस है ना? फिर इसके बाद है it is the most common way of increasing production on a given piece of land ये बहुत कॉमन चीज़ हो गई है आजकल कि हम प्रोडक्शन को बढ़ा रहे हैं, हम छोटे छोटे लैंड के जो पीस है उनके ऊपर क्रॉप्स को ग्रो कर रहे हैं। All farmers in Palampur grow at least two main crops many are growing potato as third crop in the past fifteen of twenty years so guys कह रहा है कि मतलब जो पालमपुर के जो फार्मर्स हैं वो क्या ग्रो कर रहे हैं? एटलीस्ट दो मेन क्रॉप्स तो ग्रो ही कर रहे हैं ना? कौन कौन सी एक तो पोटैटो ग्रो कर रहे हैं। As the third crop in the past यानी कि एक तीसरी क्रॉप भी है जो past fifteen to twenty years से ग्रो नहीं कर रहे हैं ना guys coming further The following table 1.1 shows the land under cultivation in units million hectares plot on this ground. So guys कह रहा है कि जो 1.1 फिगर था गाइस कहाँ पर 1.1 फिगर यहाँ पर शायद ये रहा गाइस ये 1.1 फिगर है, इसमें हमको बता रहा है कि यहाँ पर देखो ये कैसे फ़ार्मिंग कर कर यहाँ पर यूज़ हो रहा है पालमपुर के अंदर अच्छी सी हम्म, वो सब फैसिलिटीज़ है अवेलेबल है ना गाइस अब कमिंग फर्दर ये हमको 1.1 फिगर एक ये भी रहा टेबल ये रही गाइस एक वो 1.1 दूसरा वाला था, अब ये वाला 1.1 है। देखो, इसमें बोल रहा है 1950 के अंदर 120 मिलियन हेक्टर था, अब 1960 के अंदर 130 मिलियन हेक्टर आ गया। मतलब ये बोल रहा है कल्टीवेटेड एरिया है गाइस ये खेती के करने वाला एरिया है गाइस है ना?
Okay, coming further, it is is it important to increase the area under irrigation? क्या ये ज़रूरी है? ये क्वेश्चन है गाइस, क्या ये ज़रूरी है कि जो एरिया है अंडर इरिगेशन वो क्या ज़रूरी है? Second point, you have read about the crops grown in Palampur. आपने पढ़ा होगा कि क्रॉप्स ग्रो होती है पालमपुर के अंदर। Fill the following table based on information of on the crops grown in your region. बताओ आप कि इस, इस टेबल गाइस, ये टेबल दे रखी है एक, ये वाली टेबल दे रखी है गाइस, इसको आपको फिल करना है, ऐसे बोल रहा है आपको फिल करना है और आप हमें इसका सब पता लग जाएगा इसके अंदर की, जैसे कि नेम ऑफ क्रॉप, कब कब ग्रोन ग्रो होती है, कैसे कब हार्वेस्ट की जाती है और कैसे कैसे उसको पानी दिया जाता है इरिगेशन के तरीके, है ना गाइस। देखो ये रही, ये फिगर देख रहे हो गाइस आप, ये 1.4 फिगर, इसमें मॉडर्न फार्मिंग है गाइस। आजकल तो देखो सब चीज़ें H Y G high yield seeds भी मिलने लग गए हैं, फार्म मशीनरी भी आ गई है गाइस, देखो फार्म मशीनरी भी आ गई है ना गाइस। डीजल है गाइस, डीजल है हमारे पास, डीजल भी है गाइस हमारे पास, कैनल्स भी है, पंप सेट्स भी है, इलेक्ट्रिसिटी तो बहुत ज़रूरी है, डैम्स है, पेस्टिसाइड्स है, फर्टिलाइजर्स है, एच वाई सीड्स है, फार्मर्स मशीनरी है। तो गाइस सब चीज़ें आजकल हमको मिल चुकी है ना guys. You have seen that one way of increasing population from the same land is multiple cropping. यानी कि हम देखते हैं एक ही लैंड पर ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉपिंग करना, उसको क्या बोलते हैं हम guys, multiple cropping. The other way is to use modern farming methods. जो अदर अगर अलग जो चीज़ है वो है मॉडर्न मेथड, जो मैंने आपको बताया ना, ये मॉडर्न फार्मिंग मेथड है गाइस। ये कौन सा मेथड है, मॉडर्न फार्मिंग मेथड है guys. Okay, coming further for higher yields, यानी कि जो अलग अलग जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं ना उनके लिए गाइस ये use. Higher yield is measured as crop product produced on a given piece of land. यानी कि क्या बोल रहा है, यील्ड है ना वो किससे मेजर होता है कि जो क्रॉप प्रोड्यूस होती है ना एक ही लैंड पर, एक ही पीस ऑफ लैंड के ऊपर है ना गाइस, एक सिंगल सीजन के अंदर। टिल द मिड 1960s, यानी कि 1960s में देखें जो सीड्स है वो क्या कर रहे हैं, यूज़ हो रहे हैं कल्टीवेशन के अंदर, ट्रेडिशनल के भी अंदर guys. Traditional seeds needed less irrigation, मतलब कि जो ट्रेडिशनल सीड्स है, जो व्यापारिक जो सीड्स है वो क्या है, लेस टाइम में यूज़ हो रहे हैं। Farmers use cow dung and other natural manure fertilizers, मतलब फार्मर्स क्या यूज़ कर रहे हैं, गाय का गोबर, वो खाद होती है गाइस, वो मैन्योर होती है ना गाइस। सो अलग अलग मैन्योर फर्टिलाइजर सब यूज़ कर रहे हैं farmers. All these were readily available with the farmers who did not have to buy them. यानी कि अब कई फार्मर्स है जो थोड़े गरीब है, जिनके पास, मतलब हर फार्मर तो गरीब होता ही, पर जो जिसके पास अच्छी क्रॉप्स ग्रो हो जाती है तो वो अलग अलग सीड्स ले आता है। उनको ग्रो करने के लिए जिस फार्मर की क्रॉप ख़राब हो जाती है सो उसका नुकसान हो जाता है तो उसके पास इतने पैसे नहीं आ पाते कि जिससे वो हाई ईयर सीड्स ला सके, यानी कि जो महँगे से महँगे बीज है वो ला सके। है ना guys the green revolution in the late 1960 introduce Indian farmer to cultivation of wheat rice using high yield share varieties of seeds देखो गाइस मैंने बताया ना, जो मतलब कि एक रिवॉल्यूशन चला था, एक हरी, हरित क्रांति रिवॉल्यूशन चला था 1960 के अंदर, है ना गाइस जो फार्मर्स को मदद करता था। अब जो फार्मर्स है ना राइस राइस ग्रो करते थे ना गाइस उसके लिए ये हाई यील्ड सीड्स यूज़ आते थे। Okay compare to traditional seeds अगर हम व्यापारिक सीड से कंपेयर करें तो the high promised to produce more greater amounts of gain on a single plant बोल रहा है कि अगर कंपेयर करें ट्रेडिशनल सीड व्यापारिक सीड से कंपेयर करें तो जो हाई यील्ड सीड्स है, यानी कि H Y H Y V seeds है ना, वो क्या है प्रॉमिस करते हैं हमको कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में आपको क्रॉप्स को ग्रो कराएँगे एक सिंगल प्लांट के अंदर ही guys as a result the same piece of land would now produce for larger quantities of food grains than was possible earlier. Guys कह रहा है, जो हम रिज़ल्ट देखते हैं, एक ही लैंड मतलब एक ही पीस ऑफ़ लैंड उसके अंदर अगर हम प्रोड्यूस करें अलग अलग चीज़ें सो गाइज़ वो लार्जर क्वांटिटी मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर फ़ूड ग्रेन्स ग्रो हो जाती है। H Y G seeds so guys हम यहाँ तक ही पढ़ते हैं, फिर अब पार्ट फोर आ जाएगा आपके लिए सेकंड नेक्स्ट वीडियो में। सो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो गाइज़ लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइज़ अगली बार हम इधर से पढ़ेंगे इस H Y H Y V seeds के आगे से। So guys bye guys have a nice day stay safe stay home.